Hello guys, welcome to my channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं lakh ki chudiyaan. अब आप लोग लाख का मतलब समझ रहे हो, लाख रुपए। अब आप लोग लाख रुपए ही समझ रहे होंगे। लाख का मतलब अरे यार इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, सॉरी फॉर that. तो मैं यहीं से कंटिन्यू करूँगा, मैं फिर से स्टार्ट नहीं करूँगा। आप लोग लाख का मतलब समझ रहे होगे वो रुपीज़ वाला लाख नहीं, लेकिन वो रुपीज़ वाला लाख नहीं, लाख एक पदार्थ है जिसे चूड़ियाँ बनाई जाती है। और जब अभी तो हम कांच की चूड़ियाँ यूज़ करती हैं हमारे यहाँ पे जितनी भी लेडीज़, जैसे आपके यहाँ पे मम्मी ये सब हो गई, तो वो सब भी कांच की चूड़ियाँ यूज़ करती है, मतलब कांच से बना हुआ शीशा, शीशा कांच एक ही होता है इसीलिए। लेकिन पहले, पहले गांव में lakh ki chudiyaan इस्तेमाल होती थी। लाख जहाँ तक मैंने बताया एक पदार्थ है। ये कहानी भी कुछ ऐसी रिलेटेड है lakh ki chudiyaan, चूड़ियाँ की मतलब ये कांच की चूड़ियाँ को लेकर। तो मैं इसका समरी सुना देता हूँ। ये एक गांव में एक बदलू था जो lakh ki chudiyaan बनाया करता था, लेकिन मशीनी युग आने के कारण उसका जो lakh ki chudiyaan का जो काम करता था वो सारा ढब हो गया। मतलब अब सब कांच की चूड़ियाँ यूज़ करते थे। जो उनके गांव में भी जितने लोग भी lakh ki chudiyaan यूज़ करते थे वो लोग भी कांच की चूड़ियाँ यूज़ करने लगे, इसलिए उसका सारा काम ढब हो गया। और इस, इस, इससे हमें ये भी पता चलता है कि मशीनी युग आने के कारण जितने भी आदमी लोग अपने हाथ से काम करते थे, अभी तो मशीन ये सबसे काम करते, जो पहले हाथ ये सबसे काम, मतलब अपना हाथ का इस्तेमाल करते थे, मतलब मशीन ये सब का इस्तेमाल नहीं करते थे। बहुत कम चीज़ जैसे बेलना तो चकला, मतलब बेलना चकला नहीं, बेलना, मुंगेरियाँ, फिर भट्टी, ये सब का यूज़ करते थे। लेकिन अभी हम लोग क्या यूज़ करते हैं, अभी हम लोग यूज़ करते हैं मशीन का। तो ये उसी के कारण है। मशीन जब से आया तब से इनका जो काम था वो सारा ढब हो गया, इन लोग कुछ काम कर नहीं पा रहे हैं। ये तो मैंने ऐसे ही दो मिनट का सुना दिया भाई। चलिए जल्दी से हम लोग अपना ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये चैप्टर है कुछ एक दो तीन चार पाँच छः पेज का, बहुत लंबा चैप्टर है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर lakh की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव मतलब शौक, चाव का मतलब शौक वो नहीं, चाव यही था कि जब मैं वहाँ से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियाँ होती, रंग बिरंगी गोलियाँ जो किसी भी बच्चे का मन मोह ले। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था, जैसे कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन, सहन का सहन यहाँ पे है, मैं दिखा देता हूँ गोल करके। सहन देखिए यहाँ पे सहन है, मैं थोड़ा ठीक से गोल नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए कलर कर दे रहा हूँ। भाई मैं फिल कर दे रहा हूँ कलर, फिर ये तो मिटा। ये रहा सहन, ठीक है सहन आप लोग देख ले रहे होंगे। जूम कर दूँ क्या भाई? ये ले लो, देख लो। यहाँ पे अब मैं अच्छा से कर दूँ। ये रहा सहन। तो ये था सहन था जी, सहन मतलब आँगन, आँगन आँगन होता है, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। सॉरी, उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती, जिसमें वह लाख पिघलाया करता। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती, जिस पर लाख के लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख उसे सॉरी यहाँ पे पेज में पलटता हूँ, मुझे याद हो गया था। सलाख के सामने पतला करके चूड़ी का आकार देता। हाँ तो अब हम लोग इसे समझते रहे भाई, हटो ना यहाँ से। तो हम लोग इसे समझते हैं। सारे गाँव में मतलब ये सारे गाँव क्या मतलब जो उसके मामा का गाँव था, सारे गाँव मतलब वही गाँव के भीतर जितना भी जगह था ना, मैं आता हूँ दो मिनट में। तो चलिए हम लोग, मैं थोड़ा गया था बाहर। सारे मतलब गाँव के अंदर जितना भी जगह था उसमें बदलू से सबसे ज़्यादा अच्छा लगता था। मुझे थोड़ा सा सांस लेने, क्योंकि वह जो बदलू था वो लेखक को ढेर सारी सुंदर सुंदर लाख की गोलियाँ बना के देता था। गोलियाँ मतलब लाख की बॉल, जैसे हम लोग का प्लास्टिक बॉल ये सब है ना, प्लास्टिक बॉल, कॉस्को बॉल, उतना ही बड़ा रहता था लाख की गोलियाँ। उसे अपने मामा के गाँव जाने का सबसे बड़ा चाव मतलब पसंद, चाव यहाँ पे है, हाँ चाव मतलब पसंद यही था, क्योंकि वह उसे लाख की ढेर सारी गोलियाँ बना के देता था। और जब वह लौटता था तब उसके पास रंग बिरंगी लाख की ढेर सारी गोलियाँ थी, गोलियाँ रहती थी। मैंने लाख का मतलब तो आपको बताया ही है, इसलिए मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। वैसे अगर किसी ने नहीं सुना होगा तो मैं बता देता हूँ। लाख मतलब एक पदार्थ है जिसे चूड़ियाँ फिर बॉल ये सब बनाए जाते हैं। बॉल मतलब गोलियाँ, वही छोटे छोटे बॉल्स बनाए जाते हैं। वैसे तो उसके, वैसे तो उसके गाँव में बदलू, जो उसके गाँव में बदलू रहता था, उसे उसे बदलू मामा कहना चाहिए था, बदलू मामा। ब, लेकिन वह ब, लेकिन वह बदलू को बदलू मामा ना कहकर उसे बदलू काका कहा करता था। अब बदलू काका कहा करता था, जैसे कि हम भी हम भी किसी किसी को, हम भी अपने रिश्तेदार ये सबको कभी कभी बोलते हैं ना, जैसे हमें बच्चे में ही अगर आदत लग जाए, जैसे आपके पापा का कोई छोटा भाई है जिसे आपको चाचा बुलाना चाहिए था, लेकिन आप उसे चाचा ना कहकर भैया बुलाते हैं।
अब वो आदत लग जाता है भैया बुलाने का, क्योंकि वैसा रहता है आप मतलब आप अगर अपने पापा या फिर किसी से भी सुन लिए होंगे, उसे भाई या फिर भैया बुलाते हैं। जैसे छोटा भाई रहता है ना, जैसे क्या उसका नाम से उसको पुकारे, जैसे राजू ये सब वैसे वैसे तो आप तो उससे छोटे तो आप आप लोगों को तो जानते हैं, आप लोग जानते ही होंगे कि भैया ही बुलाया जाता है। आप लोगों को बाद में सिखा दिया जाता है, अगर आपसे कोई बड़ा हो तो उसे भैया बुलाया जाता है। आपके पापा की एज का होगा या फिर हमारे पापा के दोस्त उसे चाचा ये सब बुलाया जाता है, पापा का भाई ये सब, लेकिन नहीं, उसे आदत लग जाता है उसे वैसे बुलाने का, इसलिए वो उसे भैया बुलाता है। वैसे ये बदलू मामा ना कह, बदलू काका ना कह, बदलू मामा ना कहकर बदलू काका कहा करता था, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। ये बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर था, मतलब जैसे ढेर सारे गांव रहते हैं उससे थोड़ा सा ऊंचा, पहाड़ी इलाका नहीं, पहाड़ से बहुत छोटा लेकिन थोड़ा सा ऊंचा, नीचे जो रहते हैं उन लोग से थोड़ा सा ऊंचा वहाँ पे रहता जगह जहाँ पे उन लोग को रहना रहता है, मतलब जहाँ पे उन लोग रहते हैं। तो वहीं पे बदलू का मकान था। बदलू का मकान के सामने बड़ा सा सहन था, मैंने आपको सहन का मतलब बता दिया, आंगन, जिसमें एक पुराने नीम का वृक्ष था जिसके नीचे बदलू बैठकर अपना काम क्या करता था। पास ही बगल में भट्टी थी जिसमें दह जिसमें भट्टी मतलब भट पास ही भट्टी थी जो दहकते रहती थी, दहकते मतलब जलना, जलते रहता था भट्टी, वो जलने वाला फीलिंग एक अलग होता है, जलना अलग होता है। तो यहाँ पे आप लोग समझे होंगे जलना का वो अलग, लेकिन यहाँ पे वो फीलिंग है जलना, फीलिंग मतलब फीलिंग नहीं मान रहे हैं यहाँ पे जलना को। तो वही जिस पर वह लाख वो हाँ जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। अब लाख पिघलाएगा फिर उसे चूड़ी का शेप देगा, उसके लिए पिघलाना तो ज़रूरी है। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती, लकड़ी की चौखट मतलब वही खटिया, खटिया टाइप का, दहलीज, खटिया दहलीज जो बोलो, जिस पर लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख के सामने पतला करके चूड़ी का आकार देता, चूड़ी का आकार देता। हम्म। पास में चार छह विभिन्न आकार के बेल बेलन नुमा मुंगेरियां रखी रहती जो आग से कुछ पतली और पी अरे यार मैं आग बार बार उसे बोल दे रहा हूँ भाई, आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती। Lakh ki chudi का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाकर बनाता और तब एक एक कर और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। मैंने मैंने यहाँ तक तो समझा दिया है, अब मैं इसके आगे समझाता हूँ। पास के चार छह विभिन्न आकार के बेलन नुमा बेलन नुमा बेलन बेलन नुमा मतलब होता है आपका, ये क्या बोलते हैं, बेलना हाँ बेलना होता है। बेलना एवं मुंगेरियाँ रखी रहती, बेल, बेलन मुंगेर, बेल, बेलन नुमा मुंगेरिया। हाँ वही जो मैं दो मिनट मेरे को बेलन नुमा मुंगेरिया मतलब बेलना वही, जो आगे से पतली और पीछे से मोटी होती थी। आगे से पतली और पीछे से मोटी होती थी। Lakh ki chudiyaan, Lakh की चूड़ी का आकार देकर, जिसमें वह Lakh की चूड़ी का आकार देता, सॉरी सॉरी सॉरी, Lakh की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियाँ पर चढ़ाकर गोल और चिकना, गोल और चिकना कर देता था। एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता, मतलब रंग चढ़ाता, तभी नहीं तो शायद सादा सादा हो जाता होगा, वाइट वाइट। मैंने आज तक देखा नहीं है, मैंने ये मेरे टीचर ने बताया कि ये वैसे होता है, तो इसीलिए। अब हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ पे चल, चलते हैं। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठकर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रहता था। हुक्का मैं बाद में बताऊंगा हुक्का का मतलब। हुक्का रहा रखा करता रखा रहता था, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गांव में मेरे दोपहर मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लल्ला, लल्ला एक वर्ड है, वह मुझे मतलब पहले गांव में सब लोग प्यार से आ, बच्चा लोग को लल्ला बुलाते हैं, लल्ला इधर आ, ऐसे वैसे करके लल्ला कहा करता। और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मैं चार मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। अब भाई ये मशीनी युग है तो यहाँ पे तो जल्दी जल्दी चूड़ियाँ बन जाती है, लेकिन वो Lakh ki chudiyaan एक आदमी के हाथ से काम कर, एक आदमी अपने हाथ से काम करता है। और एक आदमी कितना, चलो अगर दिन रात काम करिए तो कितना बना भी पाएगा, कम से कम चार छः जोड़े, मतलब एक हाथ में एक हाथ में जितने भी रहते हैं, दो हाथ को मिलाकर एक जोड़ा होता है ना, तो वैसे ही चार, मतलब चार इंटू टू कर दो, एट या फिर ट्वेल्व हैंड के बराबर चूड़ियाँ बनाता था वो। समझ लो इतना वो आदमी काम करता था। और अगर ऐसे हम लोग काम करेंगे भाई एक दिन में क्या हम लोग हम लोग एक हाथ का भी ढंग से बना पाएंगे थोड़ा तब ना।
तो फिर हम लोग आगे चलते हैं। चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलना और बेलना, बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता। मानो वह बेलन न होकर किसी नववधु की कलाई हो। मतलब जैसे नववधु मतलब मैं बताता हूँ, पहले ये पूरा पैराग्राफ मैं आप लोग को एक्सप्लेन अच्छे से करता हूँ। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठ के करता मचिया मतलब खटिया खटिया पर बैठ के करता था। खटिया, नहीं खटिया, मचिया, खटिया नहीं हुआ, मचिया एक छोटा सा खटिया टाइप का ही रहेगा, उसका चार गो चार गो पैर रहता है, लेकिन वो बहुत छोटा रहता है। हमने कुछ इस प्रकार मैं उसका ड्राइंग बना दे रहा हूँ, फिर ये तो मिट ही जाएगा। इतना छोटा रहता होगा मेरे को जहाँ तक कि लगता है। इरेजर ले लेता हूँ मैं, इधर मिटा देता हूँ। इतना छोटा रहता था जिसपे केवल एक आदमी बैठ सकता था, मतलब केवल इस पे एक ही आदमी बैठ सकता था। और खटिया का आप लोग तो मतलब जानते ही इतना बड़ा रहता है खटिया, एक इधर रहेगा, एक पैर इधर, एक पैर इधर, एक पैर इधर। इसको कहते हैं हमारा देसी खटिया। मतलब ऐसे करके कुछ एक पैर इतना लंबा, मतलब ये लंबा रहता ही खटिया। तो आप लोग जानते होंगे, आप लोग गाँव में भी अगर आप लोग का पैर, अगर आप लोग के पापा ये सब पहले गाँव में रहते होंगे तो आपको वो दादा दादी घर या फिर दादा भी ये सब भी गाँव में रहते होंगे तो फिर आप लोग जानते होंगे खटिया क्या होता है। तो फिर वो मचिए पर बैठा रहता था, मचिए पर बैठकर मतलब अपना काम करता था। बगल में ही उसका हुक्का रहता था। अभी तो सब लोग बीड़ी सिगरेट ये सब पीता था, लेकिन उस, लेकिन पहले हुक्का रहता था जो कुछ इस टाइप का शेप का रहता था, ऐसे रहता था, ऐसे। आदमी यहाँ से हाथ पकड़ता था, यहाँ पे मुंह रहता था, ऐसे करता था। मतलब इस सिगरेट कैसे पीते हो, मतलब सिगरेट जैसे पीता वैसे ही हुक्का भी पिया जाता था, लेकिन हुक्का बहुत बड़ा टाइप का रहता था। वैसे मैंने हुक्का का सही ड्राइंग तो बनाया नहीं, मुझे आता नहीं है ड्राइंग बनाने हुक्का का, तो मैंने जैसे ही बनाया, लेकिन आपको समझा तो दिया ना कम से कम। गांव गांव में जो लेखक का दोपहर का समय रहता था वह उसी के घर में रह, वह क्या नाम है उसका, बदलू के घर ही में रहता था। अब बदलू उसे लल्ला कह के पुकारता था। अब कभी कभी आप लोग गाँव जाओगे, गाँव जाएंगे तो वहाँ पे जो आपके दादा ये सब रहते हैं, दादा भी आपको कभी कभी दादा दादा ये सब लल्ला ये सब करके पुकारेंगे।
और जो बूढ़े बूढ़े बुज़ुर्ग ये सब रहते हैं गाँव में, कहीं जैसे पेड़ के नीचे, वृक्ष के सब के नीचे बैठे रहते हैं और <coughs> आपके दादा उसे जानते होंगे। मतलब आपके दादा के वो सब दोस्त होंगे और वो लोग आपको जानते होंगे तो ऐसे बुलाएँगे आपको, ए लल्ला इधर आ तो, मतलब ऐसे करके अच्छे से बुलाएँगे। मैं अच्छे से नहीं बुला पा रहा हूँ आप लोग को। कहा करता और मेरे पहुँचते ही, मतलब लेखक के पहुँचते ही वह उसके लिए मचिया जो भी जिस पे वो बैठ के काम करता था, वैसे ही उसके घर में होगा दो चार और मचिया, तो उस पर उसको ही बैठा कर रखता था कि भाई तुम भी देखो, आए हो तो बैठ के देखो मेरे साथ या फिर बैठ के बात करो मेरे साथ। और लेखक भी वहाँ पे घंटों बैठे बैठे उससे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देख देखता रहता। मतलब मैं अपने से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, जैसे कोई अपना, अपने पैसे से कोई नया चीज़ खरीद रहा हो उसे घंटों भर देखता रहता है। या फिर जैसे कोई गेम वेम खेलता तो वहाँ पे भी घंटों भर उन लोग खेलते रहता खेलता रहता खेलते रहता, कोई मतलब नहीं, कोई आ रहा जा रहा है, वैसे कोई मतलब नहीं, वो भी आराम से पूरा देख रहा था। सॉरी, देखता रहता था। हम्म? लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। वो वो चार छह जोड़े मतलब आप लोगों को तो मैंने समझा ही दिया था, ए, जो एक इंसान का दो हाथ रहता वो एक जोड़ा के बराबर, तो आप लोग तो समझ ही सकते हो वो हर दिन कम से कम आठ या फिर बारह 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 हाथ के बराबर चूड़ियाँ बनाता था। बारह हाथ में पता नहीं कितनी चूड़ियाँ वो डालता होगा। बद ये हाँ, पूरा जोड़ा बन, बन बना लेने पर वह पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता। जब वो पूरा अपना कंप्लीट कर लेता, आज का जो भी रहता है काम वो कंप्लीट कर लेता, उसके बाद वहाँ पे चुपचाप बैठ कर देखता है, जो चूड़ियाँ बनाई उसे बेलन पर ये चढ़ाकर ऐसे गौर से निहारता और मानो ऐसे गौर से निहारता मानो नववधू की कलाइयाँ हो, कलाई हो। हम्म ओके, कहाँ गया, कहाँ गया? हम्म बदलू मनिहार था। बदलू मनिहार था। चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहन पहनती ही थी। आसपास के गाँव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह किसी भी परंतु वह किसी भी आसपास के गाँव के लोग भी मतलब परंतु वह किसी भी चूड़ियों का, चूड़ियों को पैसों में न, पैसों से बेचता न था। आस पास के गाँव में या फिर अपने भी गाँव में वह चूड़ियों को पैसे से न बेचता था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उससे, मैंने कभी भी उसे कभी, मैंने कभी भी उसे किसी किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ पकड़ जाता था। जीवन भर चाहो कोई उससे मुफ़्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। हाँ भाई, सुहाग के जोड़े का महत्व तो और होता ही है। मुझे याद है, मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहा, लोहे लग गए थे। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसके घर वाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरे, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग। बदलू मनिहार था। मनिहार का मतलब चूड़ियाँ बनाने वाला और उसे चूड़ियाँ बनाने वाला। तो बदलू चूड़ियाँ बनाता था और चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पैसा था। पैसा पे, ये पेशा, यहाँ पे लिखा हुआ पेशा और एक पैसा। मैं पेशा अलग होता है, पैसा अलग होता है। मैंने पैसा गलती से बोल दिया, पेशा। पेशा मतलब उसका आदत, हॉबी, पैतृक पेशा था। दिन दिनचर्या कैसे लोग बिताते हो वैसे ही वो वो करता था और वो उसका पैतृक पेशा बन गया था। चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था और वह बहुत ही बहुत ही सुंदर सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ खपत भी बहुत थी। उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ की खपत भी बहुत थी, मतलब उसकी चूड़ियाँ थी वो दूर दूर तक फ़ेमस थी सारे गाँव में। <clears throat> उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थी। वो जो गाँव जहाँ पे बदलू रहता था, जहाँ पे लेखक के मामा रहते थे, उस गाँव में आ, सारी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थी। यहाँ तक कि बाहर में भी दूसरे दूसरे आस पास के और दूसरे गाँव में भी जो लोग रहते थे वो भी बदलू से लेते थे। बदलू से Lakh ki chudiyaan लेते थे। और वह Lakh ki chudiyaan के बदले पैसे तो नहीं लेता था। वह पैसे न लेकर वह अनाज या फिर ये कपड़े या फिर अनाज ये सब लेता था। क्योंकि उसके लिए अभी भी वस्तु विनिमय था। हाँ ये हाँ और लेखक ने वो उसे कभी भी झगड़ते हुए नहीं देखा। हाँ पर शादी विवाह के मामले में वह जिद पकड़ लेता है कि वह Lakh ki chudiyaan का ये मन चाहा दाम लेगा। मतलब जो वो दाम तय करेगा वही वही मतलब मन चाहा दाम, जो वो दाम तय करेगा उस, उसी दाम में सबको लेना होगा, वरना फिर नहीं लेगा कोई, वरना फिर वो नहीं देता है। तो फिर हाँ और वो बोलता है चाहे पूरी ज़िंदगी में मेरे से कोई कुछ मुफ्त में ले, सारी चूड़ियाँ मुफ्त में ले ले, लेकिन शादी विवाह के अवसर पर वो मन चाहा दाम लेता था। मतलब मन चाहा दाम, अपना मन का दाम जो वो तय करेगा वही दाम उसे चाहिए और कोई नहीं। और हाँ भाई, और बाकी अगर वो इतना ये मतलब अनाज ये सब में देता तो कसर तो निकालेगा ही अपना कि वो नहीं लिया अब तो हम अपना ही पैसा वैसा लेंगे। और वो ऐसा ही करता, और वो ऐसा इधर ही मतलब ये करता कि उसके, उसको मनाने में लोहे लग जाते, मतलब लोहे लग जाते, एक मुहावरे है, लोहे लग जाते मतलब ये होता है बहुत कठिन, बहुत डिफिकल्ट। उसको मनाने में, उसको मनाना बहुत डिफिकल्ट था, मतलब मनाना बहुत ही था, इसके मतलब बहुत ज़्यादा झमेला का काम था, कैसे मनाए इसको, मतलब बहुत कठिन कार्य था उसको मनाना। और फिर जब बात तय हो जाता तो फिर उसकी पत्नी को ढेर सारे कपड़े मिलते, उसे ढेर सारा अनाज मिलता, उसे भी कपड़ा मिलता, साथ में उसे पगड़ी भी मिलता और रुपए जो मिले सो अलग। नेक्स्ट पेज, यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियाँ। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कूड़ उठता और कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूँ ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं। तो वह उत्तर देता है, शहर की बात ही और है लल्ला, वहाँ तो सभी कुछ होता है, वहाँ तो औरत अपने मर्द का हाथ पकड़, मर्द मर्द बोल, मर्द मर्द होता है, यहाँ पर मर्द ऐसा प्रोनाउंस है तो मर्द ही होगा, मर्द का हाथ पकड़ के, मर्द, चलो बोलते हैं मर्द, उसमें तो आधा र हो जाएगा, तो यहाँ पे ये सब बात हो जाता है। लेकिन जो बदलू था ना, उसे संसार में सबसे ज़्यादा चिढ़ था लाख ये कांच की चूड़ियों से। कांच की चूड़ियों से इतना चिढ़ था उसे, और वो अगर किसी के हाथ में देख लेता तो मन में वो इतना कूड़ जाता और कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता, और कि लाख की चूड़ियाँ क्यों पहने हो तुम, ऐसे वैसे करके सुना देता। तो वे ये फिर वो कभी जो लेखक है कामतानाथ, उससे पूछता कि शहर में क्या है, तुम्हारी पढ़ाई कैसे चल रही है? बोलता पढ़ाई तो अच्छी चल रही है, पर वहाँ पे जितनी भी स्त्रियाँ रहती हैं ना, सब कांच की चूड़ियाँ पहन के रहती है। तो फिर बदलू ने कहा, हाँ क्यों नहीं रहेगी, शहर की तो बात ही अलग है, वहाँ पे तो स्त्रियाँ भी, वहाँ पे तो स्त्रियाँ अपने मर्द के, अपने मर्द, अपने मर्द के हाथ पकड़ के घूमती हैं, सड़कों पे घूमती हैं, फिर उनकी कलाई भी तो नाजुक होती है ना, लाख की चूड़ियाँ पहने तो मोच ना आ जाए, और लाख की चूड़ियाँ पहने तो उनके हाथों में मोच ना आ जाएगी। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता। जिन दिनों उसकी गाय के दूध होते वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता, और आम के फसल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता वह यह था कि लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गुड़ियाँ बना देता। गाइस ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, ये वीडियो टोटल चल चुका है two minute two minute fifty seconds का twenty six minute fifty seconds हो जाएगा। और मेरे बोलते बोलते तक तो ये क्या पता ट्वेंटी सेवन मिनट्स का वीडियो मैं इसे आधा घंटा का वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ ये चैप्टर बहुत लंबा है, तो हमने आज का तीन चैप्टर पढ़, तीन पेज हमने इस चैप्टर का पढ़ चुका है, थ्री पेजेस, हम्म थ्री पेजेस हमने इस चैप्टर का पढ़ चुका है। तो आगे का तीन पेज बस हमें पढ़ना है ना, आगे का तीन पेज मैं कभी और आप लोगों को समझा दूंगा, जो कि है एक ये पेज पढ़ना हमें, हाँ, दूसरा ये पेज है, हाँ, और तीसरा ये पेज है। इस चैप्टर का फिर अंत हो जाएगा, मतलब चैप्टर तो चैप्टर का अंत नहीं होगा, हम हमारा जो मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ उसका अंत हो जाएगा। गाइस अब मैं इसे अभी यहाँ पे छोड़ दे रहा हूँ, आप लोग आप लोग प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो में इसे ज़रूर देखिएगा।
And thank you for it guys thanks for watching my video अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर देना। और हाँ जितना हो सके उतना शेयर करना गाइज़ और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को भी बोलना अगर वीडियो उन्हें और वीडियो उन्हें भी शेयर करना, अगर उन्हें अच्छी लगी तो उन्हें भी लाइक करने के लिए बोल देना और सब्सक्राइब करने के लिए बोल देना मेरा चैनल अगर ये अच्छी लगी तो ताकि मेरे नए नए नोटिफिकेशन आते रहे। वैसे मैं सिर्फ़ पढ़ाई का तो बनाता नहीं हूँ, मैंने, मैं कभी ड्राइंग का ही बनाऊँगा तो कभी इंटरटेनमेंट का बनाऊँगा। ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे पड़ा हुआ है, मैंने इसलिए अपना यूट्यूब चैनल का नाम रखा ऑल इन वन आयुष। अब सारा चीज़ बनाऊँगा मैं कभी कभी फ़ूड ये सब कभी डालूँगा खाना बनाते हुए। अरे खाना बनाते हुए नहीं, मैगी, चाउमीन ये सब का बताते हुए कैसे बनाएँगे ये सब तो वगैरह वगैरह। तो गाइस अभी हम छोड़ते हैं, वरना ये ट्वेंटी नाइन मिनट्स का वीडियो देगा। Please guys like like my video, subscribe my channel and share this video, चाहे जितना हो सके उतना शेयर करो। और हाँ गाइस अगर आप लोग को ज़रा से भी डाउट है तो आप लोग कमेंट करने में जैसा भी हिचकिचाइए मत, कमेंट सेक्शन में यहाँ पर रहता है, मैंने उसको अलाउ कमेंट्स कर चुका है। और प्लीज़ आप लोग उसे कमेंट सेक्शन, आप लोग उस कमेंट सेक्शन में जाकर अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, आप लोग वहाँ पे जाके टाइप कर दीजिए, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगा। हाँ लेकिन कभी कभी नेट ऑफ रहता तो उस समय तो जवाब नहीं दे पाऊँगा, मेरा हमेशा नेट ऑन ही रहता है। तो गाइस चलिए मैं अब चलता हूँ, ये तीस मिनट का वीडियो बनने जा रहा है। Bye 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 bye. अगले वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट को समझाऊंगा, उसके बाद मैं कुछ अच्छा डालूंगा। और गाइस ये आप लोग प्लीज़ अपना सेफ्टी मेजर्स रखिएगा, अभी कोरोना टाइम तो चल रहा है क्योंकि, और ये कोरोना टाइम में सेकेंड स्टेज में ही आपको थर्ड स्टेज का लक्षण दिखने लगे, इसलिए गाइस अपने आप को प्लीज़ सेफ रखिएगा। तो हम लोग चले क्या, बाय गाइस। हाँ हम इसे ज़रूर अगले नेक्स्ट पेज को पढ़ाएंगे, अगले वीडियो में आपको ज़रूर मैं दिखा दूंगा नेक्स्ट पेज। हम्म तो हम लोग जाते हैं, वरना यहाँ पे अभी अभी थर्टी मिनट्स तो होने ही जा रहा है। तो bye guys, bye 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 bye.